एक बार पुर्णा स्वागत करते हैं हमारी यूपी लाइफ पंट्रेट्स प्यूज पर मैं उस्प्नेंट तरी रावकर स्वागत करता हूं अमारी यूपी लाइफ पंट्रेट्स पर 15 साल हो गए हैं गाउ में नहीं हुआ विकास हलकिसी बारिस गाउ में बन जाता है तालाव लोगों को गाउ से निकलना हो जाता है मुश्किल गाउ में विकास ना होने से गिराम लोगे आपरोज होकर क्या धर्मना या उच्छ अधक नूरी पुरुवा का पुरा मम्ला है जहां पर 15 साल हो गए हैं काउ में ना तो नाली ना तो खांजा ना तो इंट्रम लाकिन ना तो कोई साफ सफाई ना होने के करण गाउ में आए दिन बीमारियां बनी रहती है ऐसे में एक रामलों का कहिना है कि कई बास अधकारी को क्यों नहीं हो रहा है ना तो साफ सफाई करने सफाई कर्मी कभी आते हैं और गिराम परधान भी आस्वासन देकर चले जाते हैं यहां के गरीब जनता सरकार के देगे अउजणाम को तरस रहे हैं ऐसा क्यों परधेश सरकार के आजिसों पर पानी फेर रहे हैं जुम्यदार अधकारी मैं स्ट्च मिसंग की फुले आम धज्य वड़ाय जा रही है गरीब जनता डूबी हुई है फीचल में और गड़ों में और परधेश सरकार योगी अरितनात जी से गरीब जनता लगा रही है गोहार लगाने पर सरकार द्वारा नय मिलता है या फिर आस्वासन ही दिया जाता है देखी आज ही कुछ खास ख़बर एमत वसायन के साथ बैराइच क्या समस्या है आप लोग किसलिए धर ना दिये हैं कितने दिन हो गया है गाउं में विकास नहीं हुआ है कभी नाए बनाया पर अधरा सार के फोलोग कोई ने बनाया तो अधर नाम है आपका जाओं सा गाउं है या समस्या है आप लोग किस ने धर ना दिये हैं कितने दिन हो गया है लगब गाउं में विकास नहीं हुआ है या चार है आप लोग किसलिए नाली बन जाए अब लोग के घर में पानी चला जाता है नमस्कार मैं इस वक्त जनपत हराईश के विकास खंड बलाहा के अंतरगत गिराम पंचेक बिर्धरपुर के नूरी पुरुआ में खड़ा हूं जहां पर काफी संखिया में भीड लगी हुई है यानि यहां पर धरना दिये है लोग किरामिलों का कहना यह है कि 15 साल बीद ग बीद गये हैं कि विकास क्यूं नहीं हुआ है चलिए हम बात करते हैं आईए यहां के जिरामिलों से क्या नाम है आपका भई साब जमीर एमाल कौन सा गांव है यह दूरी परवाद यह बताए जो हमको गिरामिलों के द्वारा भी जानकारी मिली है कि 15 साल बीद गये हैं इस तरकार द्वारा हम लोग को लाभ मिले तर घर में पारी टोना रेटे खुच जाता है यानि इस इस वार पर पर आए है यहां पर आए है अचारियों को द्वारा कुछ अत्वासन दिया गया है आपको क्या समसिया है आप लोग किस लिए धर्ना दिये हैं कि हमारे गाउं में 15 साल से कोई नानी बना है न सड़क बना है न कोई हम लोगों के लिए कोई चीज का सस्काहता हो रहा है न कोई विकास बना है वी सब्कुँंगे थ किया कर देंगे विए नहीं हो रहा है और गाउं हमारा परेशान है नानी जो है नानी बना हुआ हमारे जाता है हर बात के लिए झुड़े सुर्था बने हाँ अग्डुलामी काउंसा गाउं है यह बताए क्या समस्या है आप लोग की सलिए यहाँ पर धरना दिये हैं यहाँ सरकार द्वारा आप लोग को कुछ लाब नहीं बिलाए यहाँ खरनजा और नाली बने हुए कितने दिन हो गए इस नहीं बना है आप लोग क्या चाहते हैं अच्छा यह सरकार द्वारा आप लोग को लाब मिले इस्टा मारो क्या समस्या है आप लोग किसी ले धर्दा दिये हैं यहाँ पर कितने दिन हो गए लगब कोई विकास नहीं हुआ है नाजी खरनजा का नहीं हुआ है कितने दिन हो गया है लगबग यहाँ पर विकास नहीं हुआ है। कितने दिन हो गए लगबग इस गाउं में विकास नहीं हुआ है। यहाँ नहीं विकास हुआ है। क्या समस्या है आप लोग को किस लिए आप लोग ने धरना दिया। कितने दिन हुआ है लगबग काउं में विकास नहीं हुआ है। इस विसे में किसी अधकारी को आपनों सूचना दिया। कि अधकारी आए है। देखके चले गए है। कि अधक अधके करते हैं अधके करते हैं। कि अधके करते हैं यह विए यह पताएं आप लोग को क्या समस्या है। इतने दिन हो गया लगबग दुकास नहीं हुआ है नहीं हुआ है यहां पर नाली फड़ंजा सरकार के भरारा आपको लाब मिला है परदान जी आपके कौन है यह बताएं यह बताएं क्या समस्या है आप लोगो किसी करें यहां पर भरलादी है नहीं हुआ है मैं देखो शीवेन दो हुआ है तो आपके दूर्पार क्या काम होता है थिकास नहीं हुआ है आप क्या चार है काउन सा गाव है ये जिला काउन सा है आई ये बताइए क्या समसिया आप लोग किस लिए धर्ना दिये हैं कर दो यह जो कि अधर बार्साथ ना और भाने आज शुद्धाओं पानी बाराएं नाजे ना तलक ना खालंजा ना कोई लेटरिंग ना कोई कालोणी कुछ एक कालोणी सरकार कर तरक चार्दियो कई और भाली ना निकल पाऊबर था इतने दिन हो गया लग्वक्ताओं में प कर दो दो